साथियों, नारी शक्ति को लेकर भारतीय दृष्टिकोण सामाजिक एकात्मता के आग्रह से प्रेरित रहा है। संगठन में भी हमारा ये मजबूत विश्वास रहा है कि महिलाएं एक कुशल और अनुशासित मैनेजर होती हैं, संगठनकर्ता होती है। आज दुनिया में एक मल्टीटास्क एक्टिविटी की चर्चा होती है, एक शब्द बड़ा पॉपुलर है। शायद भारत की महिलाएं मल्टीटास्क इनिशिएटिव क्या होता है, एग्जीक्यूशन क्या होता है, अगर दुनिया को सीखना है तो भारत की महिलाओं को मिले। वो एक साथ दो दो चूल्हे पर खाना पकाएगी, रेडियो ठीक करेगी, बच्चा रोता है तो तुरंत बाहर दौड़ कर जाएगी, घंटी बजेगी तो मेहमान का लिए घर खोल देगी, कहीं बीच में टेलीफोन आएगा तो आगे की सूचना दे देगी, कोई बीमार है तो एक साथ भारत की महिला की ताकत और आर्थिक व्यवस्था से भी जुड़ने का मौका मिल जाए तो इन सब समस्याओं के बीच में भी आर्थिक व्यवस्था को भी वो संभालती है। आप सभी ने बीते अनेक दशकों से महिलाओं से जुड़े मुद्दों को लेकर संघर्ष किया है। उसी की अभिव्यक्ति सरकार बीते साढ़े चार वर्ष से निरंतर कर रही है। साथियों, आज जब आप यहां से अपने घर लौटेंगे तो याद रखिएगा कि महिलाओं के लिए सशक्तिकरण, बेटियों के प्रति समाज की सोच में सकारात्मक परिवर्तन के लिए समर्पण से काम करने का जिम्मा हम सब पर है, बीजेपी के एक एक कार्यकर्ता पर है। और हमारे पास यही सही रास्ता है सफलता। जिस मार्ग पर चले, जिस काम को हाथ में ले, उसको सफल होकर के ही हमने समाज की और देश की सेवा करनी है। बीते छह सात दशकों में देश की जनता ने, देश की बहन बेटियों ने तमाम विकल्प आजमाने के बाद बड़ी उम्मीदों और बड़े विश्वास के साथ हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं पर, हमारे कंधे पर ये जिम्मेवारी दी है। साथियों, जो राजनीतिक दल दशकों तक सत्ता में रहे और सामाजिक परिवर्तन, महिलाओं को लेकर सोच में बदलाव के लिए सिर्फ और सिर्फ समय का इंतजार करते रहे। वो अब भी वादे करने में ही लगे रहते हैं। देश की महिलाओं को बुनियादी सुविधाएं देने तक की प्राथमिकता जिनकी नहीं रही, उनकी नीयत और सोच क्या है, इससे पूरा देश परिचित है। वहीं नारी के सम्मान, सुरक्षा और समृद्धि के लिए भारतीय जनता पार्टी की सरकारें एक एक कार्यकर्ता का समर्पण दुनिया के लिए एक प्रेरणा का केंद्र बिंदु है, अद्भुत है। आप जैसे करोड़ों समर्पित कार्यकर्ताओं को आप ही की ये शक्ति है कि सरकार बीते चार, साढ़े चार वर्ष में बहन बेटियों के सशक्तिकरण के लिए ठोस कदम उठा पाई। एक ऐसा वातावरण तैयार किया गया है जिसके दम पर आने वाले वर्षों में महिलाओं के प्रति संवेदनशील और समावेशी न्यू india का निर्माण हो सके।